हेलो दोस्तो स्वागत है आपका डिफेंस टॉकस में तो दोस्तो आज के इस टinelyक में हम लोग बात रूख करने वाले हैं कि आपके जो कोचिंग है क्या वो निसेसरी है किसी भी एक्जाम को क्रैक करने के लिए क्या कोचिंग जाना सही है मैंने defense exam इसलिए लिखा है क्योंकि मैं defense के related video मनाता हूँ वरना तो ये video हर एक exam के लिए applicable है आपको मैं उनके बारे में कुछ बताना चाहता हूँ बहुत लोग को पता नहीं होता है और ऐसा आपके जो coaching वाले हैं वो लोग भी नहीं दिखलाते हैं तो वो सारे चीज़ें आपको आज मैं इस video में बताने वाला हूँ और अगर आपको इस video समझ आएगा तो इस video को लाइक करके मुझे बताना और दोस्तों एक चीज़ मैं clear कर दो कि मैं किसी भी coaching के against नहीं बोल रहा हूँ बस मैं उनकी सचाई आपको दिखा रहा हूँ ठीक है तो यह नहीं सोचना है कि मैं किसी कोचिंग के बारे में बुरा बोल रहा हूँ हमारे coaching में दो मंत का है तीन मंत का है यह सब आपको वो चीज़े बताते हैं अपने जो website है ठीक है लेकिन दोस्तों आप खुछ सोच के देखो कि आपको जो syllabus क्या है आपको syllabus है 9, 10, 11, 12 यानि कि चार क्लास है आपके syllabus में तो क्या वो चारों क्लास है एक महिने में पढ़ा सक और अगर basic week है तो भी कोई बात नहीं है अगर आप एक help ले सकते हो किसी से तो उस चीज़ को समझ कर आप एक अच्छा score कर सकते हो क्योंकि मैंने भी ऐसे बहुत सारे topics बताए है important जो की paper में पुछे जाते हैं तो आप उसका help लेकर खुद self-stick कर सकते हो मुझे आप खुद स क्या सिखाएगा comprehension ढून के सीखना सिखाएगा कि आपको jumble work सिखाएगा तो ऐसे कोई कुछ नहीं सिखाता और इसमें सीखनी के जरूरत भी नहीं है यह जो हम लोग पढ़ते आये हैं बस वही चीज हमको पढ़नी है यानि जो हमने 11th 12th ठीक है 9th 10th में जो हम लोग basic knowledge जो हम के concept होते हैं ठीक है आपने बहुत लोग से सुना होगा कि हम लोग हमारे पास ऐसी ट्रिक्स हैं जिससे आप कोशन बहुत स्लो बहुत जल्ली बहुत तेजी में कर सकते हो लेकिन तो ट्रिक्स पता इसलिए क्या होते concept अगर आपको concept strong है अगर आपने मेहनत की practice की है previous करके question solve क हैं तो आप देखोगे कि हब आप लोग हर एक question कर पाओगे बिना किसी कोचिंग के बिना किसी ट्विशन के अचा दोस्तों एक और चीज़ के बारे में बात करते हैं ठीक है यह तो coaching वाले हैं यानि कि जो website में आपको दिखाते हैं अपने faculties के बारे में दिखाते हैं अपन आपको फीज बड़ा होता है इस चीज़ को भी समझते हैं अब दोस्तों आज है ना कोचिंग बिजनस बन चुका है ठीक है अब कोई भी अगर मैं defense के बात कर रहा हूं ठीक है अभी तो तो उसमें क्या ले रहते हैं लोग 30,000 फीज ठीक है यानि कि आपको coaching का फीज अलग स मैस है आपका जो food है उसका फीज अलग से इसे अपका चार्ज करके 30,000 से भी उपर का बिल बना देते हैं लेकि दोस्तों इसकी जरूत है या वन मन्त के लिए हम लो 30,000 पे करें यार यह तो जही से भी बहुत महंगा है यानि कि जो सबसे टफेस्ट पेपर होता है जही उसस तो क्या यह चीज जो तो स्लेबस है वो तो पूरे वेबसाइट में चाया हुआ रहता है कि यह स्लेबस है यह पढ़ लो यह पढ़ लो तो यह पढ़ने के लिए हमको दूसरे का सहरा लेना पड़ेगा यह मैं आप से पूछता हूं कोशन आप इसके बारे में सोचना ठीक ह और इस चीज में मैं आपको कुछ बताता हूं ठीक है मेरे बहुत सारे दोस्तोंने क्लियर किया है जितने भी NDS, CDS है सब है और उनसे मैं पूछा कि यह कोचिंग ज़रूरी है उन्होंने बताया कि हमने तो बिना कोचिंग के ही जो पेपर है सारे क्लियर की है तो मैंने आई हैं एक परपर प्लानिग से तियारी करोगे तो बीना कोचिंग छे आप कर सकते हो क्लियर और अज यह कोचिंग है थो सब क्या मतलब होता है यह इतने बच्चे को आप पढ़ा ले रहे हो और कम से कम 10,000 बच्चे आप से पढ़ रहे हैं तो आप इतना फीस चार्ज करके मतलब क्या इसमें आपको प्रॉफिट ही दिख रहा है बच्चों के बारे में सोचना चाहिए लोग को तो मैं बताता हूं कि कोचिंग जाना बुरी बात या फिर अच् किस तरीके से क्लियर करना चाहते हो ठीक है और अगर आपको यह समझ आया होगा वीडियो तो इसको लाइक कर देना शेयर कर देना अपने दोस्त के साथ ताकि वो भी इस चीज़ को देखे और अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसे ही वीडियो आपको हमेशा मिलते रहेंगी तो दोस्तों चलते हैं जय हिन जय भारत